सी जलती है आंखों में जिसके भी दिल में तेरा नाम है।
प्रिय मित्रों, मैं आपका दोस्त Ganesh Avhad आप सभी मित्रों का आपके अपने YouTube channel Omtek की दुनिया में हृदय से हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, पवित्र गणेशोत्सव शुरू हो चुका है। आज की वीडियो में हम सार्वजनिक गणेशोत्सव के इतिहास को सविस्तर जानने का प्रयास करेंगे। तो आइए मित्रों, ईश्वर का स्मरण करते हुए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं।
प्रिय मित्रों, इस कोरोना काल में गणेशोत्सव शुरू हो चुका है। कोरोना और लॉकडाउन की वजह से बाजारों में भीड़ कम ही है, लेकिन फिर भी आम जनता में गणेशोत्सव के उत्साह में कोई कमी नहीं है। कोरोना नियमों का पालन करते हुए हर कोई Ganesh जी की पूजा अर्चना में लीन है। तो आइए मित्रों, सार्वजनिक गणेशोत्सव के इतिहास को विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं। गणेश चतुर्थी हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। यह त्योहार भारत में और देश विदेश में हर भागों में मनाया जाता है, किंतु महाराष्ट्र में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। पुराणों के अनुसार इसी दिन भगवान श्री Ganesh जी का जन्म हुआ था। गणेश चतुर्थी पर भगवान Ganesh जी की पूजा की जाती है। कई प्रमुख जगहों पर भगवान Ganesh की बड़ी प्रतिमा स्थापित की जाती है। इस प्रतिमा का दस दिनों तक पूजन किया जाता है। बड़ी संख्या में आसपास के लोग दर्शन करने पहुंचते हैं। दस दिन बाद गानों और बाजों के साथ Ganesh प्रतिमा को किसी तालाब इत्यादि जल में विसर्जित किया जाता है। वैसे तो यह उत्सव पूरे भारत में मनाया जाता है, किंतु महाराष्ट्र का गणेशोत्सव विशेष रूप से प्रसिद्ध है। महाराष्ट्र में भी मुंबई और पुणे का गणेशोत्सव जगत प्रसिद्ध है। यह उत्सव हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास की चतुर्थी से चतुर्दशी तक दस दिनों तक चलता है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को गणेश चतुर्थी भी कहते हैं। Ganesh जी की प्रतिष्ठा संपूर्ण भारत में समान रूप में व्याप्त है। महाराष्ट्र इसे मंगलकारी देवता के रूप में व मंगल मूर्ति के नाम से पूजता है। दक्षिण भारत में इनकी विशेष लोकप्रियता कला शिरोमणि के रूप में है। मैसूर तथा तंजौर के मंदिरों में Ganesh की नृत्य मुद्रा में अनेक मनमोहक प्रतिमाएं हैं। Ganesh जी हिंदुओं के आदि आराध्य देवता है। हिंदू धर्म में Ganesh जी को एक विशिष्ट स्थान प्राप्त है। कोई भी धार्मिक उत्सव हो, यज्ञ, पूजन इत्यादि सत्कर्म हो या फिर विवाहोत्सव हो, निर्विघ्न कार्य संपन्न हो, इसलिए शुभ के रूप में Ganesh जी की पूजा सबसे पहले की जाती है। महाराष्ट्र में सातवाहन, राष्ट्रकूट, चालुक्य आदि राजाओं ने गणेशोत्सव की प्रथा चलाई थी। छत्रपति शिवाजी महाराज भी Ganesh जी की उपासना करते थे। पेशवाओं ने गणेशोत्सव को बढ़ावा दिया। कहते हैं कि पुणे में कस्बा गणपति नाम से प्रसिद्ध गणपति की स्थापना छत्रपति शिवाजी महाराज की मां जीजाबाई जी ने की थी, परंतु लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने गणेशोत्सव को जो स्वरूप दिया उससे Ganesh जी राष्ट्रीय एकता के प्रतीक बन गए।
लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक.
तिलक के प्रयास से पहले Ganesh पूजा परिवार तक ही सीमित थी। पूजा को सार्वजनिक महोत्सव का रूप देते समय उसे केवल धार्मिक कर्मकांड तक ही सीमित नहीं रखा।
बल्कि आज़ादी की लड़ाई, छुआछूत दूर करने और समाज को संगठित करने तथा आम आदमी का ज्ञानवर्धन करने का उसे जरिया बनाया और उसे एक आंदोलन का स्वरूप दिया। इस आंदोलन ने ब्रिटिश साम्राज्य की नींव हिलाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने सन अठारह सौ तिरानवे में गणेशोत्सव का जो सार्वजनिक पौधारोपण किया था वो अब विराट वट वृक्ष का रूप ले चुका है। जब बाल गंगाधर जी ने सार्वजनिक Ganesh पूजन का आयोजन किया तो उनका मकसद सभी जाति धर्मों को एक साझा मंच देने का था, जहां सब बैठकर मिलकर कोई विचार कर सके। तब पहली बार पेशवाओं के पूज्य देव Ganesh जी को बाहर लाया गया था। तब भारत में अस्पृश्यता चरम सीमा पर थी। तब पिछड़े वर्ग के लोगों को देव पूजन का ये पहला मौका था। सब ने देव दर्शन किए और Ganesh प्रतिमा के चरण छूकर आशीर्वाद लिया। उत्सव के बाद जब प्रतिमा को वापस मंदिर में स्थापित किया जाने लगा, जैसा कि पेशवा करते थे, मंदिर की मूर्ति को आंगन में रख के सार्वजनिक पूजा और फिर वापस वही स्थापना, तब यह तय किया गया कि पूजा गृह की मूर्ति बाहर न निकाली जाए, अगले वर्ष से पार्थिव Ganesh बनाए जाए, फिर उनका चल समारोह पूर्वक विसर्जन किया जाए। तब से मूर्ति विसर्जन शुरू हो गया। या आज महाराष्ट्र में ही लगभग पचास हजार से ज्यादा सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडल है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और गुजरात में काफी संख्या में गणेशोत्सव मंडल है। तो आइए मित्रों, हम Ganesh पूजन करते हुए संपूर्ण विश्व को कोरोना रूपी राक्षस से बचाने के लिए ईश्वर से वैश्विक प्रार्थना करते हैं। धन्यवाद।